नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज एटीन विहार चारकाइट मैं हूँ आपके साथ रुची का राज अगर आप भी सोना और चांदी खरीदने के शौकीन है तो ये ख़बर आपके लिए है जियां बजट में सोना चांदी की कस्टम ड्यूटी यानि की इंपोर्ट टेक्स घडने के बाद तीन दिन में सोना पांच हजार रुपे और चांदी छे हजार चार सो रुपे सस्ती हो चुकी है सरकार ने बजट में सोना चांदी पर कस्टम ड्यूटी को 15% से घटा कर 6% कर दिया है और इस से भाव में ये गिरावट आई है बताते हैं आपको कि बजट के दो दिन के बाद यानि 25 जुलाई को सोना 974 रुपे गिर करके अब 68,177 रुपे पर आ गया है और सोना चांदी के भाव में आज यानि कि शुक्रवार के दिन 26 जुलाई को थोड़ी और गिरावट देखने को मिली है शुक्रवार को जब मार्केट खुलते ही सोने के दाम में 159 रुपे की गिरावट दर्च की गई है तो आएए चानते हैं कि आज क्या है गोल्ड और सिल्वर का प्राइस इंडिया बोलियर एंड जुलर्स असोश्येशन के अनुसदार आज 24 कैरेट कोल्ड का रेट 68,079 प्रती 10 ग्राम है चांदी के दाम में भी आज शुक्रवार को गिरावट देखने को मिली है चांदी का रेट आज 338 रुपे की गिरावट चांदी के रेट में देखने को मिली है जो कि 999 शुदता वाले 1 किलोग्राम चांदी का रेट 81,136 रुपे है बता दें आपको कि कॉमोजिटी एक्सपर्ट के अनुसार इस बार बजट में सोना चांदी पर लगने वाली कस्टम ड्यूटी 15% से खट कर 6% कर दी गई है इससे इसकी कीमत में गिरावट देखनी को मिल रही है लेकिन आने वाले दिनों में सोने की मांग और तीजी से बढ़ेगी इसकी भी आशुंका जताई चार ही है आपको बता दें कि अभी सोने और चांदी में गिरावट भले हुई हो लेकिन इसे केवल ड्यूटी एडजस्मेंट कह सकते है कुछ दिन अगर सोना गिरा तो फिर ये कवर कर लेगा अमेरिका में चुनाओ और वेश्वक्स तरह को देखते वे सोना और चांदी के दाम अधिक नहीं गिरेंगी इसकी भी बात कह दी गई है या खरीदारी ओं के लिए काफी अच्छा मौका है जो सोना चांदी के काफी शॉकिन हैं पहनना पसंत करते हैं अब सोना और चांदी के जो धाम है उसमें गिरावट दर्च की गई है और आज क्यूंकि 26 जुलाइ के दिन और भी ज्यादा गिरावट दर्च की गई है अगर आप भी सोना चांदी पहनना चाते हैं या पहनने के शौकीन है या फिर रखना चाते हैं खरीद करके भी एक संपत्ती के तौर पर तो यह आपके लिए बहुत अच्छा मौका है आप जाक करके आज की दिन सोना या चांदी खरीद सकते हैं इसमें आपको पैसे भी कम द जहनते हैं या सोना चांदी खरीद के रखना चाहते हैं अपने पास उन सब के लिए बहुत अच्छा मौका है आज के दिन जाकर के आप सोना और चांदी खरीद सकते हैं हाला कि जब से बचट पेश हुआ है और सोना चांदी के दाम में गिरावाट आई है तब से देखा जा है कि जवेलरी शॉप पे काफी भीड भी देखी जा रही है जोवेलरी शॉप दुकानदारों का ये कहना है कि काफी लोग सोना चांदी के लिए खरीदने के लिए आ रहे हैं और ये एक अच्छा संकेत है कि जदे जदा लोग इसकी खरीदारी कर सके और आने वाले वक्त मे ये भी पताया जा रहा है कि ज़्यादा दाम कम नहीं होंगे आने वाले वक्त में इसके दाम बढ़ सकते हैं क्योंकि हमने देखा ये कई बर सोना और चांदी के दाम में अपसे डाउंस आते रहते हैं कभी ज़्यादा तो कभी कम होता है लेकिन क्यूंकि कस्टम ड्यूटी हटा दिया गया है इससे टेक्स में जरूर आम लोगों को छूट मिल रही है जिसे कि सोना चांदी खरीदना आम लोगों के लिए काफी आफसान हो गया है और भी सेंक अबरुगला बने रही है न्यूस एटीन बेहार चारकन के साथ